नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Stock Market Today पे। आज देखते हैं Nifty ने कैसा परफॉर्म किया, कल कैसा परफॉर्म कर सकती है, कौन से लेवल के आसपास में हम Nifty में ट्रेड कर सकते हैं और bank Nifty में किसमें लेवल ट्रेड कर सकते हैं। इस वीडियो में दोनों लेवल की डिस्कशन करने वाले हैं। अगर आप ऐसे ही लेवल एनालिसिस चाहते हैं तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन हिट रखिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। और आगे बढ़ने से पहले गाइस, इस वीडियो को एक लाइक they दीजिए ताकि मुझे मेहनत करने का मोटिवेशन मिले। चलिए देखते हैं Nifty कैसी रही। Nifty का आज का पूरा दिन देखने से पहले हम देखते हैं Nifty डेली चार्ट पे कैसे दिखाई दे रही है। Nifty डेली चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो एक थोड़ा सा पैटर्न रिपीट होता दिखाई दिया। कहीं ना कहीं बाजार जिस हाई को पहले बाजार ने रिस्पेक्ट किया था उसी हाई को रिस्पेक्ट किया और वहीं से करेक्शन आई। पहले भी करेक्शन बाजार में यहीं से इसी लेवल से आई थी। अब यहाँ पे एक आपको थोड़ा सा पुल बैक दिखाई दे रहा है। वो पुल बैक अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो वो पुल बैक पहले भी हुआ था, पर ये लेवल क्या थे, ये पहले भी लेवल रिस्पेक्ट हुए थे। तो पहले ये लेवल रेजिस्टेंस का काम कर रहे थे जो अब सपोर्ट बनते दिखाई दे रहे हैं। ये लेवल है 17,700 के आसपास के लेवल, 17,700 750 के आसपास के लेवल है। और ये लेवल अगर अभी भी रिस्पेक्ट हो जाता है तो एक पुल बैक आ सकता है, वापस आ सकता है, बट बाजार में गिरावट के ये समझ लीजिए। बजट से पहले हमेशा से ये माना जाता है कि जो एफ आईज हैं, जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं, एक बार सेक्टर रीशफलिंग करने के लिए अपने पोर्टफोलियो को प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट करते हैं। वो वेट कर रहे होते हैं कि बजट कैसा आएगा, देश के वित्त मंत्री नया बजट पेश करेंगे और बजट पेश होने में सिर्फ कुछ ही दिन बाकी हैं और देखा जाएगा कि सरकार का रुझान, सरकार का फोकस किस सेक्टर को लेके है। जिस सेक्टर की तरफ सरकार का रुझान होगा वहां पे पैसा जाएगा और जहां नहीं होगा उस सेक्टर से पैसा निकल जाएगा, जिसको हम सेक्टर शफलिंग या सेक्टर रोटेशन कहते हैं। उसको देखना होगा। बजट आने के 10-15 दिन के बाद वो रैली स्टार्ट होती है, तो बहुत ध्यान से बजट को समझिएगा। अभी हाल फिलहाल ये प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे रही है, कोई पैनिक सेलिंग नहीं कहेंगे। ओमिक्रॉन या कोविड का कोई नया वेरिएंट नहीं है बाजार में गिरावट लाने के लिए, क्योंकि अगर ऐसा होता तो ओमिक्रॉन के दौरान बाजार ने एक बहुत ही बढ़िया नया हाई लगाया। आप सोच के देखिए, अगर ये हाई है तो बाजार कहीं ना कहीं पॉजिटिव है, ऑप्टिमिस्टिक है, बट अगर ये जो सेलिंग आ रही है, जो करेक्शन आ रही है, ये करेक्शन आने के पीछे वजह है कि पूरी पॉसिबिलिटीज हैं कि एफ आईज अपना माल बेच रहे हैं, वेट कर रहे हैं नया बजट हिंदुस्तान में कैसा आएगा, कौन से सेक्टर की तरफ हम वेटेज देने वाले हैं। चलिए देखते हैं कि बाजार आज कैसा रहा। इंट्राडे देखने की अगर कोशिश करें तो यहां से हमें समझ में आएगा कि हमें कल कौन से लेवल के आसपास काम करना चाहिए। इसमें पर्सनली पंद्रह मिनट को बहुत प्रेफर करता हूं। हर पांच मिनट में ट्रेड लेने की बजाय आप एक ठीक ठाक सा मॉनिटरेशन आप कर सकते हैं पंद्रह मिनट के आसपास में। बाजार को अगर देखें तो बाजार एक अच्छी खासी एक रेंज के अंदर फंसा हुआ था काफी दिनों से, काफी अच्छा फंसा हुआ था और ये रेंज हमारी ब्रेक होती है यहाँ पे, इस दौरान पे ये रेंज ब्रेक होती है और ये रेंज ब्रेक जब होती है तो बाजार एक नीचे डाउनफॉल की तरफ चल पड़ता है, राइट। यहाँ से देखने की कोशिश करें तो बाजार ने एग्जैक्टली उन्हीं लेवल पे एक सपोर्ट लेने की कोशिश की जो हमने अभी भी डिस्कशन किए थे। यहाँ से एक पुल बैक देखने को मिला आखिरी के एक घंटे के आसपास में। यहाँ एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस रहेगा 17,850 के ऊपर, 17,850 और 17,875, ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल रहेगा। अगर इसको बाजार क्रॉस करता है तो हम ऊपर की तरफ खेल सकते हैं, तो बाजार हम समझ सकते हैं कि बाजार ऊपर की तरफ निकल जाएगा। परंतु अगर नीचे में जो आज का लो है 17,700 के आसपास का, अगर ये टूट जाता है 17,700 के आसपास में, अगर ये लो टूट जाता है तो हम फर्दर ब्रेकडाउन करने की कोशिश करेंगे। तो अब सवाल खड़ा होता है कौन कौन से लेवल हो सकते हैं जहां हम कल इंट्राडे करने के लिए बात कर सकते हैं। कल के इंट्राडे के जो हमारे लेवल हो सकते हैं, मैं आपको दोनों लेवल देने वाला हूं। हम इंट्राडे की पहले बात कर लेते हैं। अगर इंट्राडे के लेवल्स की बात करने की कोशिश करें तो कल हम जो बाय करने वाले हैं, जो हमारा बाय अबव रहेगा, आप नोट कर लीजिएगा इनको, बाय अबव रहेगा 17,834 के ऊपर में और हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 17,790 के नीचे में। हालांकि बाजार इसके नीचे खुलता है तो हम सेलिंग में ही बैठने वाले हैं। और यहाँ से अगर हमारा पहला टारगेट रहता है तो अगर 17,834 के ऊपर बाजार अगर निकल जाता है तो हमारे टारगेट्स क्या रहने वाले चाहिए बाइंग साइड के, तो हमारे टारगेट्स रहेंगे वो रहेंगे 17,840 का एक बहुत आसपास का छोटा सा टारगेट, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। बेसिकली 17,900 के लिए हम चलने वाले हैं, 17,901 के लिए चलने वाले हैं। और अगर इसके ऊपर बाजार सस्टेन करता है तो पूरी संभावना है 17,960 के लिए भी बाजार निकल जाए। 17,960 के ऊपर अगर एक अच्छी खासी रैली आती है तो वहां पे 18,000 एक टफ रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। ये इंटरडे के लेवल रहेंगे कल हमारे तेजी के लिए। और वही अगर डाउन साइड की अगर हम बात करने की कोशिश करेंगे तो डाउन साइड में हमारा जो मेजर सपोर्ट मैंने आपको कहा जो 17,790 का, अगर ये टूट जाता है तो इसके बाद में जो हमारे टारगेट्स आने वाले हैं, डाउन साइड को हम थोड़ा रेड कर देते हैं ताकि याद रहे, 17,750 पहला सपोर्ट रहेगा। और अगर ये सपोर्ट टूटता है, इसके नीचे बाजार चल देता है तो 17,664 और उसके नीचे में बाजार अगर निकलता है तो 17,634 एक मदर ऑफ ऑल सपोर्ट रहेगा कल इंट्राडे के लिए। यहां से नीचे गिरेगा बाजार तो 17,500 तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। ये इंट्राडे के लेवल है गाइस, अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा, उसके बाद ही ट्रेड लीजिएगा। और अगर यही लेवल हम पोजिशनल देखने की कोशिश करें, जो स्विंग करना चाहते हैं, जो बिल्कुल स्विंग में बिलीव करते हैं, स्विंग में अगर बिलीव करेंगे तो 17,689, 17,689 is the major support. ये कंप्लीट मंथ के लिए मेजर सपोर्ट गए 17,690 और यहाँ के नीचे में जो सपोर्ट टारगेट रहेंगे 17,556, 17,424 और वर्स्ट केस सिनेरियो में 17,292। ये स्विंग के टारगेट्स पूरे महीने के लिए रहने वाले, याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा कहीं पे। और ऊपर में अगर बाजार चलता है, ऊपर में बाजार चलता है 17,690 को सपोर्ट को किसी वजह से ब्रेक नहीं करता है और ऊपर की तरफ चल पड़ता है तो जहां हम खड़े हैं अभी सत्रह हज़ार आठ सौ बीस के आसपास में, ये मेजर हमारा रेजिस्टेंस है और इसके ऊपर में हमारा टारगेट रहेगा सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन का और ऊपर में अट्ठारह हज़ार नब्बे का। ये हमारे अभी हाल फिलहाल आने वाले एक हफ्ते के लिए ये लेवल रहने वाले हैं। हम कल लाइव सेशन करेंगे गाइस रात को नौ बज के पंद्रह मिनट पे, तो प्लीज़ खुद भी आइएगा, अपने दोस्तों को लेकर आइएगा। ये Nifty के लेवल एनालिसिस थे। अब हम चलते हैं bank Nifty की तरफ कि bank Nifty कैसा दिखाई दे रही है और bank Nifty में हमको क्या करना चाहिए, bank Nifty में कौन से लेवल में हमें काम करना चाहिए, कौन से लेवल पर हमें काम नहीं करना चाहिए। चलिए bank Nifty की तरफ बढ़ते हैं और bank Nifty को भी अगर देखेंगे तो बिल्कुल डेली चार्ट के ऊपर bank Nifty बिल्कुल वैसे ही दिखाई दे रही है जैसी हमें ऑलमोस्ट Nifty दिखाई दे रही थी और इसने भी एक अच्छे खासा एक फॉल देना शुरू किया है। हालांकि फ्लैग पैटर्न बहुत से लोग इसको कह सकते हैं, ठीक है, एक फ्लैग पैटर्न बन जाता है और कहीं अगर फ्लैग पैटर्न में बाजार अगर सपोर्ट ले ले तो एक ठीक ठाक सा ब्रेकआउट मिलता है, ये आपको मालूम ही होगा। और अच्छा खासा, और ये कहा जाता है कि जितनी लेंथ पोल की है फिर से एक पोल रिपीट हो सकता है, अच्छी खासी आपको रैली मिल सकती है। तो पूरी पॉसिबिलिटीज है कि अगर बाजार इस बजट को कहीं ना कहीं समझ जाता है कि हाँ ये बजट मेरे फेवर में है, तो बाजार में हर तरफ से बैंकिंग में तो खासकर रैली आनी ही होती है, क्योंकि बिजनेस चलेंगे तो बैंकिंग के थ्रू ही चलेंगे, बिना बैंकिंग कोई बिजनेस नहीं चल सकता है। तो यहाँ पे हालांकि अगर कैंडल्स की बात की जाए, कैंडल की शेप की अगर बात की जाए तो कैंडल बहुत ही ज़्यादा डरावनी तो है ही, बट उतनी भी डरावनी नहीं है जितनी लोगों को लगता है, है ना। ये देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा जितना बियरिश पार्ट था हमारी कैंडल का उतना ही हमारा पुल बैक पार्ट था। हालांकि पुल बैक पार्ट थोड़ा सा ज़्यादा था, तो यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट दिखाई दिया। पुल बैक पार्ट देखिए, कैंडल को समझने का बहुत सिंपल तरीका आपको बता दिया मैंने। ये कैंडल का, चलिए कैंडल थोड़ा समझा देते हैं आपको ताकि वीडियो इंटरेस्टिंग लगे और अच्छे से समझ में आ जाए। सबको डिलीट कर देते हैं। मान लीजिए अब आपकी ये एक कैंडल है, मैं आपकी पेंसिल उठा लेता हूँ, ये मेरी कैंडल है, ठीक है, ये मेरी विक है। आपको देखना होता है कि विक बड़ी है या बॉडी बड़ी है। अगर बॉडी बड़ी है तो इसका मतलब प्रेशर ज्यादा है सेलिंग साइड में, पर अगर विक बड़ी है तो इसका मतलब ये है कि बाजार ने नीचे तो लगाया था बट एक पुल बैक बहुत जबरदस्त तरीके से आया। तो यहाँ पे पूरा एक डिमांड जोन टाइप हो सकता है, यहाँ एक डिमांड जोन टाइप हो सकता है, यहाँ पे बायर्स हो सकते हैं, वो इससे नीचे नहीं लेके जाना चाहते, इसलिए बाजार में पुल बैक आया था। तो बाजार में इन कैंडल्स को देखने की कोशिश करें तो बाजार यहाँ तक आया आज की डेट में और अच्छा खासा पुल बैक सैंतीस हज़ार सात सौ को बाजार ने नहीं तोड़ा, तो thirty seven thousand seven hundred seems to be very very good support for bank Nifty as of now. चलो हम इसमें देख लेते हैं कि आज कौन से सपोर्ट समाये रहे और कहाँ से बाजार अब चल सकता है। ये देखने वाली बात रहेगी कि बाजार में क्या रैली आ सकती है, कहाँ से हमको रैली देखनी होगी। अब ये लेवल को अगर देखें, बाजार कितने दिनों से इस लेवल को क्रॉस नहीं कर रहा है। आप ये देखिए, ये एक सपोर्ट था, यहाँ से ऊपर जाता था, फिर एक सपोर्ट था, एक ऊपर जाता था, फिर से इस सपोर्ट के ऊपर में एक ब्रेकआउट होता दिखाई दिया। अगर इसको सपोर्ट को सपोर्ट मान ले thirty seven thousand nine nine seven, मतलब अड़तीस हजार के लेवल को आप एक मेजर लेवल समझ लीजिए। यहाँ से बाजार अगर निकल जाता तो एक रेजिस्टेंस आएगा अड़तीस हजार दो सौ का। 38,200 का एक रेजिस्टेंस आने वाला है और इसके बाद में जो हम रेजिस्टेंस फेस करने वाले हैं वो हम फेस करने वाले हैं 38,400 के आसपास का। 38,200 के बाद में देखेंगे तो ये लेवल हमारा एक है जो रेजिस्टेंस का काम किया था, जहां से अच्छा खासा समय bank Nifty ने बिताया था। उसके बाद में एक अच्छा खासा हाई लगाया था, 38,900 के लिए bank Nifty गई थी। तो ये एक लेवल रहेगा हमारा जो फिर अगला रेजिस्टेंस रहने वाला है 38,000, मोटा मोटा 38,450 के लेवल्स के लिए। अब कल इंट्राडे के लेवल्स क्या हो सकते हैं और पोजिशनल जो कर रहे हैं उनके लेवल्स क्या हो सकते हैं वो देख लेते हैं प्लीज। और इससे पहले एक छोटा सा स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है कि प्लीज अपनी स्टडी करने के बाद ही ट्रेड लीजिएगा। पहले हम इंट्राडे की intraday levels की बात कर लेते हैं। Intraday levels में हम जो बाय अबव करने वाले हैं वो करने वाले 38,029 के ऊपर बाय करने वाले रहेंगे। स्टॉप लॉस हमारा रहेगा 37,964 के स्टॉप लॉस रहेगा इंट्राडे के लिए। ऊपर में टारगेट जो रहेगा छोटा सा टारगेट रहेगा 38,083 का फर्स्ट टारगेट रहेगा। उसके बाद एक रेजिस्टेंस रहेगा 38,127 का, इंट्राडे की बात कर रहे हैं। और ये अगर ब्रेक करता है तो पूरी पूरी चांसेस 38,213 जो हमने अभी बात की थी, और ये सब निकल जाता है तो 38,387, 38,400 के आसपास का जो लेवल मैंने बात की थी एग्जैक्टली वही लेवल रहने। बाइंग साइड के लेवल आपको दे दिए गए हैं। अब सेलिंग साइड के लेवल आपको दे देता हूँ। 37,964 को अगर तोड़ता है बाजार तो 37,867 का एक पहला टारगेट रहेगा, पहला सपोर्ट रहेगा। ये अगर ब्रेक हो जाता है तो 37,770 ये एक मेजर सपोर्ट रहने वाला है जो सेकंड टारगेट हो सकता है। अगर ये ब्रीच करता है तो फिर bank Nifty को एक झटके से 37,608 तक जाने के लिए कोई रोक नहीं सकता। गाइस I hope ये लेवल आप नोट कर लेंगे, नहीं तो वीडियो को रिप्ले कर लीजिएगा। अब देख लेते हैं हम पोजिशनल टारगेट्स हमारे रहने वाले हैं। पोजिशनल टारगेट्स कैसे रह सकते हैं। पोजिशनल टारगेट्स को करने वाले जो स्विंग करते हैं उनके लिए मेकअप और ब्रेकअप लेवल रहने वाला है। इसको हम ब्रेकआउट लेवल आपको लिख के दे देता हूँ। ब्रेकआउट लेवल है 38,025 का। अगर 38,025 से ऊपर बाजार चलता है तो 38,220 फर्स्ट टारगेट रहेगा, 38,416 सेकंड टारगेट रहेगा, 38,612 थर्ड टारगेट रहने वाला है। और नीचे में अगर ये Up टारगेट्स रहेंगे हमारे और डाउन टारगेट्स हमारे जो रहने वाले हैं वो रहेगा नीचे में 37,830, 37,636 और लास्ट टारगेट 37,442। तो गाइस ये लेवल एनालिसिस रहेंगे, इनको स्टडी कर लीजिएगा, अपनी स्टडी के साथ मैच कर लीजिए ट्रेड लेने से पहले। I hope video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ गया है या आ रहा है तो प्लीज़ लाइक प्रेस कर दीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेडर्स इस वीडियो का फायदा उठा सके। ये वीडियो पसंद आ रहा है कमेंट सेक्शन में जाकर लिखिए, कोई इंप्रूवमेंट चाहिए तो भी कमेंट सेक्शन में जाकर लिखिए, इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं कल लाइव सेशन में रात को नौ बज के पंद्रह मिनट में और आपके सवाल जवाब लेंगे। डायरेक्ट पूछिएगा सवाल, आपके किस किस स्टॉक से पोजीशन फंसी हुई है, जितने ज्यादा सवाल हो सकता है उतने लेने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं रात को नौ बज के पंद्रह मिनट पर। Thank you so much, take care, bye, जय हिंद।